हेलो दोस्तों, टुडे Stock Market में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसे स्टॉक पर बात करने वाले हैं जो कि ऑटो सेक्टर से बिलोंग करता है। दोस्तों इस स्टॉक ने हमें अभी तक बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से मुनाफा दिया है। इसका प्राइस की बात करें तो 100 के अप्रोक्सीमेट फिलहाल हमें ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों जब स्टॉक की प्राइस हमें ओनली 43 के आसपास में जब ट्रेड करते हुए देखने को मिला था, वहां से आप लोग को वीडियो बना के हमने डिस्कस किया था। दोस्तों स्टॉक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है और ऑटो सेक्टर से रिलेटेड है और इसका प्राइस भी काफ़ी हमें सस्ता हमें देखने को मिल रहा है, तो हमें इस स्टॉक में खरीदारी करना चाहिए। और 43 का स्टॉक हमें एक सौ बीस रुपये के आसपास में जाते हुए देखने को मिला, तो आप लोग समझ सकते हो कि कितना स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें इस स्टॉक ने मुनाफा दिया है और स्टॉक फंडामेंटली भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है दोस्तों। तो चलिए इस स्टॉक से रिलेटेड हम सारे इन्फॉर्मेशन देखेंगे, then decide करेंगे कि हमें इस प्राइस पे इस स्टॉक को खरीदारी करना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो करने से पहले एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरा जो भी वीडियो आएगा नेक्स्ट उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग से बात कर रहा हूँ जमुना ऑटो इंडस्ट्री लिमिटेड के रिगार्डिंग। दोस्तों इसका प्राइस हमें एक सौ तीन रुपये के आसपास में ट्रेड करते हुए देखने को मिला था पिछले ट्रेडिंग सेशन में। हालांकि बात करें तो यहाँ पे पिछले वन मंथ में दोस्तों इस स्टॉक ने तीन परसेंट के आसपास का हमें मुनाफा दिया है। लेकिन बात करें पिछले सिक्स मंथ में तो यहाँ पे बीस परसेंट के अप्रोक्स में रैली देखने को मिल रहा है, जो कि ये भी अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हालांकि बात करें पिछले एक साल में तो पिछले एक साल में इस स्टॉक ने सत्तर परसेंट का मुनाफा दिया है, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि दोस्तों इस स्टॉक ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से बीच बीच में यहाँ पे हमें गिरावट भी शो किया था, लेकिन हमेशा मैंने इस स्टॉक पर वीडियो बना के आप लोग से डिस्कस किया था कि दोस्तों इस स्टॉक में अगर हमें गिरावट देखने को मिल रहा है तो हमें खरीदारी करना चाहिए। स्टॉक फ्यूचर में इसका प्राइस यहाँ से काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिलेगा और आप लोगों के सामने में किस तरीके से इसका प्राइस हमें कितना आगे जाते हुए देखने को मिला। हालांकि यहाँ से भी इसका प्राइस फ्यूचर में बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें आगे जाते हुए देखने को मिलेगा। हालांकि बात करेंगे पिछले फाइव ईयर का इसका प्राइस का रिकॉर्ड का, तो एक सौ अस्सी परसेंट के आसपास का मुनाफा देखने को मिल रहा है। और दो हज़ार से अठारह से जिस तरीके से हमें इंटायर ऑटो सेक्टर में हमें गिरावट देखने को मिला था, उस हिसाब से इस स्टॉक ने भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से यहाँ पे गिरावट शो किया। लेकिन दोस्तों अब ऑटो सेक्टर में हमें अच्छा खासा यहाँ पे रैली देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से इस स्टॉक ने भी बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से यहाँ पे रिकवरी शो किया है। हालांकि फ्यूचर में इसका प्राइस 150 के भी क्रॉस करके काफ़ी आगे जाते हुए हमें देखने को मिलेगा। सबसे अधिक दिनों की इसका प्राइस की ग्राफ की बात करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से ब्रेकआउट की तरफ हमें स्टॉक के प्राइस जाते हुए देखने को मिल रहा है। हालांकि फ्यूचर में इसका प्राइस दोस्तों 150 के भी क्रॉस करके काफ़ी आगे जाते हुए देखने को मिल सकता है, तो आप लोग इसके ऊपर फोकस बना के रख सकते हो। यहाँ पे हम बात करेंगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में कितना परसेंट का हमें खरीदारी होते हुए देखने को मिला, तो यहाँ पे चौबीस परसेंट के आसपास का डिलीवरी का पोजीशन देखने को मिल रहा है, जो कि ये भी अपने आप में बहुत स्ट्रॉन्ग है। दोस्तों बात करें इसका 52 वीक लो एंड हाई का, तो स्टॉक ओनली साठ रुपए के निचले स्तर पर ट्रेड करते हुए देखने को मिला था। वहां से इस स्टॉक ने एक सौ अठारह रुपये प्लस का हाई बनाते हुए हमें देखने को मिल रहा है।
दोस्तों बात करें इसका फेस वैल्यू का तो हमें एक रुपये देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे इसका क्वार्टर का रिजल्ट का, तो यहाँ पे देख सकते हो सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से यहाँ पे नेट प्रॉफिट शो किया है अकॉर्डिंग टू यहाँ पे जून क्वार्टर, जिसके वजह से भी इस स्टॉक ने काफ़ी अच्छा तरीके से रैली शो किया है। हालांकि बात करें इस स्टॉक में प्रमोटर का होल्डिंग का, तो 50% का होल्डिंग हमें देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे यहाँ पे पिछले साल का डिविडेंड का, तो यहाँ पे कंपनी ने 3 बार डिविडेंड दिया था, जो कि ये भी अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से देखने को मिल रहा है। दोस्तों बात करेंगे आ, क्या प्रमोटर का शेयर कोई प्लेस भी है, तो यहाँ पे 3% के आसपास में दोस्तों हमें प्रमोटर का शेयर प्लेस देखने को मिल रहा है, जो कि कोई खास है नहीं। लेकिन दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे कंपनी के पास जिस तरीके से दोस्तों हमें रिजर्व एंड सरप्लस का फिगर देखने को मिल रहा है वाकई में बहुत स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि एवरी ईयर जबरदस्त इंक्रीमेंट के साथ में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। दोस्तों जिस तरीके से हमें यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस का फिगर देखने को मिल रहा है, और बात करेंगे यहाँ पे लॉन्ग टर्म बोरोइंग का, तो यहाँ पे बिल्कुल जीरो फिगर है। और दोस्तों यहाँ पे शॉर्ट टर्म बोरोइंग की हम बात करें तो ये भी बिल्कुल जीरो फिगर देखने को मिल रहा है। हंड्रेड परसेंट कंपनी डेप्ट फ्री है। और यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस की बात करें तो बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से यहाँ पे हमें रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। दोस्तों स्टॉक की बात करें फंडामेंटल एनालिसिस का, तो बहुत शानदार है। अगर इसमें थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिलता है तो हमें खरीदारी करना चाहिए। हालांकि जिसने भी हमारे वीडियो को अभी तक फॉलो किया होगा उसको बहुत बेहतरीन तरीके से इस स्टॉक ने अभी तक मुनाफा दिया है। दोस्तों बात करें यहाँ पे फिक्स एसेट के रिगार्डिंग, तो फिक्स एसेट का फिगर भी अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से हमें देखने को मिल रहा है। वहीं बात करेंगे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का, तो यहाँ पे अड़तीस करोड़ के आसपास का फिगर हमें देखने को मिल रहा है, जो कि एवरी ईयर की बात करें तो यहाँ पे पिछले साल के अकॉर्डिंग दोस्तों इस साल तो जबरदस्त इंक्रीमेंट के साथ में फिलहाल हमें फिगर देखने को मिल रहा है। दोस्तों बात करेंगे इस स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन का, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो रफली हमें फोर्टी वन हंड्रेड प्लस का हमें फिगर देखने को मिल रहा है, जो कि सारा का सारा फिगर दोस्तों यहाँ पे करोड़ों में देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे सेक्टर के पी का, तो यहाँ पे four seven point nine three देखने को मिल रहा है, जो कि सेक्टर के पी से इस स्टॉक का पी काफ़ी निचले स्तर पे है, यानी कि जो इसका प्राइस है वो भी दोस्तों हमें काफ़ी अट्रैक्टिव फिलहाल देखने को मिल रहा है। दोस्तों बात करेंगे रेवेन्यू के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे रेवेन्यू का ग्राफ भी अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। पिछले साल के अकॉर्डिंग इस साल हमें रफली ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। हालांकि बात करें नेट प्रॉफिट के रिगार्डिंग, तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट का ग्राफ भी बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से देखने को मिल रहा है। पिछले साल के अकॉर्डिंग इस साल जबरदस्त इंक्रीमेंट के साथ में हमें डेटा को देखने को मिल रहा है। वहीं बात करेंगे सितंबर क्वार्टर का सेल्स का, तो यहाँ पे सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से इंक्रीमेंट के साथ में यहाँ पे सेल्स शो किया है, जिसके वजह से नेट प्रॉफिट में भी हमें अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है। दोस्तों बात करें इस स्टॉक में एफआई के होल्डिंग का, डीआई के होल्डिंग का, उससे पहले बात करेंगे प्रमोटर का, तो 50% के अप्रोक्स में होल्डिंग देखने को मिल रहा है, जो कि एफआई की होल्डिंग यहाँ पे सात परसेंट से एबव का है और यहाँ पे डीआई का होल्डिंग ग्यारह परसेंट से एबव का हमें देखने को मिल रहा है। जो कि बात करेंगे रिटेल इन्वेस्टर का, तो यहाँ पे इकतीस परसेंट से एबव का हमें होल्डिंग देखने को मिल रहा है। तो शेयर होल्डर रिटर्न भी अपने आप में बहुत स्ट्रांग है।
आप लोग इसके ऊपर फोकस बना के रखिए। फ्यूचर में इसका प्राइस 150 के भी क्रॉस करके आगे जाते हुए हमें देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें यहाँ से अगर थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिलता है तो इसका प्राइस हमें 85 के अप्रोक्स में आते हुए देखने को मिलेगा। अदरवाइज फ्यूचर में 150 के क्रॉस करते हुए हमें देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हो वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरा जो भी वीडियो आएगा नेक्स्ट उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाएगा। ओके दोस्तों, thank you, bye.